नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel MD smart classes में। दोस्तों, आज दिनांक 6 जनवरी 2019 को राजस्थान महिला सुपरवाइजर का पेपर आयोजित हुआ। इस वीडियो में हम राजस्थान से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो दोस्तों, राजस्थान से संबंधित पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्नलिखित से कौन सा आकर्षण पर्यटन केंद्र करौली जिले में स्थित नहीं है? दोस्तों, इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, रामथरा दुर्ग। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित क्षेत्रों में से लिम्बाराम प्रसिद्ध नाम से प्रसिद्ध नाम किससे संबंधित है? लिम्बाराम किस खेल से संबंधित है? तो ये आएगा खेल से संबंधित है, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर तियालीस, राजस्थान की कौन सी विख्यात लोक देवी का संबंध चूहों से है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, करणी माता, जो कि चूहों की कुलदेवी है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कविराज श्यामल दास द्वारा रचित महत्वपूर्ण कृति कौन सी है? तो श्यामल दास द्वारा रचित पुस्तक का नाम है वीर विनोद और वंशभास्कर पुस्तक के लेखक हैं सूर्यमल मिश्रण। अगला क्वेश्चन, निम्न में से राजस्थान की ताम्रयुगीन सभ्यता में सबसे प्रमुख सभ्यता कौन सी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आहड़ सभ्यता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, राजस्थान के किस जिले में गणेश्वर स्थल स्थित है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सीकर। अगला क्वेश्चन है, बागोर सभ्यता किस नदी के किनारे पर अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कोठारी नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, बैराट प्राचीन भारत में किस जनपद की राजधानी थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, मत्स्य नगर की। क्वेश्चन नंबर उनचास, कौन से महीने में तीज का त्यौहार मनाया जाता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, श्रावण में। श्रावण श्रावण माह में छोटी तीज का त्यौहार मनाया जाता है और बड़ी तीज का त्यौहार मनाया जाता है भाद्रपद में। तो ऑप्शन में भाद्रपद नहीं दे रखा है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, श्रावण, क्योंकि इस प्रश्न में छोटी तीज से संबंधित ही पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर पचास, धौलागढ़ देवी का मेला राजस्थान के किस जिले से जुड़ा है? दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अलवर। अलवर जिले में धौलागढ़ देवी का मेला भरता है लक्ष्मणगढ़ तहसील में।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन, निम्न में से कौन सा वस्त्र राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पगड़ी को प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर बावन, कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था? इसका राइट आंसर होगा option C, Mandan. Question number तिरपन, तारकसी के आभूषण के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, नाथद्वारा तारकसी के आभूषण के लिए प्रसिद्ध स्थान है। दोस्तों आप देख रहे हैं MD smart classes, चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe जरूर करें। क्वेश्चन नंबर चौवन, कोटा के किस शासक के काल में शिकार का चित्रण कोटा शैली का प्रतीक बन गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, राजा उम्मेद सिंह। इनके समय शिकार के चित्रण बहुत ज़्यादा बने थे और कोटा शैली राजा राम सिंह के शासनकाल में शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर पचपन, राजविलास की रचना किसने लिखी थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कवि मान। इन्होंने राजविलास की रचना लिखी थी। क्वेश्चन नंबर पचपन, किस प्रसिद्ध मांड गायिका को कला के क्षेत्र में योगदान के लिए उन्नीस सौ बयासी में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा option A, Allah Jilla Bai. Question number सत्तावन, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य होली पर नहीं किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पणिहारी नृत्य। ये होली के अवसर पर नहीं किया जाता है, ये कालबेलियों का नृत्य है। नेजा नृत्य भी कालबेलियों का है, लेकिन ये होली के तीसरे दिन शुरू किया जाता है। गैर नृत्य होली के दूसरे दिन शुरू किया जाता है। चंग नृत्य जो शेखावटी का प्रसिद्ध है वो होली के दूसरे दिन शुरू किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, कौन सा युग्म गलत सुमेलित है? तो इसका राइट आंसर कोई सा ही नहीं है इसमें, ये प्रश्न डिलीट होगा क्योंकि इसमें दो ऑप्शन गलत हैं, एक मल्लीनाथ और एक रामदेव जी, दोनों ही सुमेलित नहीं है क्योंकि जन्म स्थान से पूछा गया है। तो पाबूजी का जन्म स्थान कोलूमंड जोधपुर में हुआ था, तेजाजी का जन्म स्थान खरनाल नागौर में हुआ था, मल्लीनाथ जी का जन्म स्थान मारवाड़ है और रामदेव जी का जन्म स्थान उंडू काश्मीर बाड़मेर में है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, राजस्थान के किस ऐतिहासिक धरोहर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल नहीं किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आमेर की हवेलियां। दोस्तों इस प्रश्न में ये पूछा गया है कि वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल नहीं किया गया है चित्तौड़गढ़ किले को, कुंभलगढ़ किले को और आमेर के महलों को। आमेर के किले को 2013 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया था, लेकिन यहाँ ऑप्शन दे रखा है आमेर की हवेलियाँ। जंतर मंतर वैधशाला को 2010 में वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया था, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आमेर की हवेलियाँ। क्वेश्चन नंबर साठ, दो मुँह का चूल्हा व बहुत प्रकार के बर्तनों के साथ सिलबट्टा व पेन निम्नलिखित में से किस स्थान से खुदाई में मिले थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आहड़ सभ्यता। क्वेश्चन नंबर इकसठ, मेवाड़ नरेश राणा अमर सिंह एवं राणा करण सिंह की छत्रियां स्मारक कहाँ पर स्थित हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आहड़, उदयपुर में। क्वेश्चन नंबर बासठ, निम्नलिखित में से किसका लेखक वीरभान था? तो इसका राइट आंसर होगा option D, Rajrupak. Question number तिरसठ, प्रसिद्ध मीनाकारी थेवा कला का संबंध किस स्थान से है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ थेवा कला से संबंधित है और वहाँ का सोनी परिवार इस कला में प्रसिद्धि है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जाम्बोजी। बीस नौ, बीस प्लस नौ नियमों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, सर वी टी कृष्णामाचारी किस राज्य के दीवान थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। दोस्तों ये थे राजस्थान से संबंधित 25 क्वेश्चन। अगले वीडियो में बाकी बचे हुए क्वेश्चनों के आंसर की अपलोड कर दी जाएगी। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।